हेलो एवरीवन, चलो banknifty को देखने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने आपको जितने भी लास्ट एनालिसिस दिए वो सारे खतरनाक काम कर चुके हैं। अगर आप मुझे Telegram पे नहीं फॉलो करते हो या फिर Instagram पे नहीं फॉलो करते हो तो फॉलो कर लो, या फिर आप जहीं पर भी मुझे फॉलो करते हो सारे प्लेटफॉर्म को कंटिन्यू कर लो। बस आपको कुछ नहीं करना है, एक ही नाम आपको सर्च करना है सारी जगह पर। आप गूगल पे भी सर्च करोगे तो आपको सब कुछ मिल जाएगा, Omi Sakhalkar सर्च करना है। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, लास्ट टाइम ये ट्रेंड लाइन पूरी दुनिया भर के लोगों ने लगा के रखी थी, ये ट्रेंड लाइन ऐसा कुछ लगा रखा था। उस ट्रेंड लाइन के बारे में मैंने क्लियर आपको बता के रखा था, ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट भले ही होता है, आपको यहाँ पर एंट्री नहीं करना है। क्लियर क्लियर मैंने मेंशन किया था, वापस ऊपर आकर आपका स्टॉप लॉस हिट करेगा। मतलब मुझे कम से कम ना बताता हूँ तो डेढ़ से दो हजार मैसेजेस आए कि कैसे पॉसिबल है कि आपने साढ़े नौ बजे यहाँ पर बताया था, नाइन थर्टी को आपने सुबह बता दिया था कि ये ऐसे होगा और मार्केट नीचे आकर ऊपर चला जाएगा, ये कैसे पॉसिबल है? देखो ये कोई मैजिक नहीं है, कुछ भी नहीं है। This is a totally completely complete on market का एनालिसिस है, सब कुछ एनालिसिस है। चलो अभी हम कंटिन्यू करते हैं, इतनी चीजें तो ऑलरेडी आप देख चुके हो। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, फटाफट करके वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि इतनी मेहनत ले रहा हूं आप सबके लिए। बस आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक एंड शेयर तो करना है, बस इतना फटाफट करके एंड कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसे लगते हैं। चलो कंटिन्यू करते हैं। अभी फिलहाल के लिए अगर आप banknifty देख रहे हो, जो यहाँ पर आपके हमारे जो क्लोजिंग अभी जो दिख रही है nine thirty nine thousand six eight six six eighty six कुछ है चल रहा है, यहाँ पर आपकी नाइन हो चुकी है, क्लोजिंग हमारी हो चुकी है। अब हम एक बात को समझने की कोशिश करते हैं कि मार्केट में यहाँ पर एक बड़ा मोमेंटम कर दिया था, या हमने प्लान भी किया था कि मोमेंटम होने वाला है, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। कुछ लोग बोलते हैं कि न्यूज की वजह से वो ये हुआ, देखो न्यूज बाद में आती है, पहले चार्ट पे दिखता है। ये चार्ट पे पहले मुझे दिखा था, मैंने आपको सुबह साढ़े नौ बजे अपडेट किया था। होप आप समझ गए होंगे। यहाँ तक मार्केट की क्लोजिंग हुई। अभी हम क्या कर सकते हैं, अगर मार्केट कहीं भी किसी भी सिचुएशन पे अगर यहाँ पर ये फ्लैट ओपन होता है, मतलब यही जोन के अंदर अंदर ही ओपन हो जाता है, एंड फिर अगर ये अपर की साइड में क्रॉस करेगा तो हमारा जो टारगेट निकल के आने वाला है 39,800 का हमारा पहला टारगेट आएगा। इससे ज्यादा हम बड़ा टारगेट एक्सपेक्ट नहीं करने वाले अभी के लिए। हमारा जो पहला ऊपर का जो टारगेट निकल के आएगा वो आएगा 39,800 का हमारा फर्स्ट टारगेट आएगा। इसके बाद अगर मार्केट सस्टेन कर जाता है तो हम इसको कहीं ना कहीं थोड़ा सा 40,000 तक भी एक टारगेट ले सकते हैं। 39,000 40,000 तक भी टारगेट एक बार एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर मार्केट फ्लैट ओपन अगर ऊपर की साइड में निकल जाता है। अगर एक बार मार्केट अगर 40,000 के ऊपर सस्टेन करने लगे, 40,000 के ऊपर सस्टेन करने लगेगा मार्केट अगर कंटिन्यू, तो फिर हम उसको अपर साइड में डायरेक्शन के लिए मार्केट को प्लान कर सकते हैं। लेकिन जिस तरीके से चार्ट बना है, मुझे कहीं ना कहीं एक एनालिसिस ऐसी दिख रही है कि मार्केट कहीं ना कहीं गैप डाउन होने की कोशिश करेगा, गैप डाउन होने की। अब आप बोलोगे सर आप हर दिन ऐसे प्रेडिक्ट करते हो कि जैसे लाइक मतलब लाइक एक जो बाबा होते हैं ना, आपको बोलते हैं ये होगा वैसा होगा। देखो मैं बोल भी रहा हूँ तो हो भी रहा है, ऐसा नहीं कि मैं, मैं हवा में चीजें बोलता हूँ, मैं चार्ट को रेफरेंस रखकर कोई चीजें बताता हूँ एंड वर्कआउट करती भी है। अब मुझे जो चार्ट पे दिख रहा है, ये जो मोमेंटम मुझे दिख रहा है, ये मोमेंटम होता हुआ जो मुझे दिख रहा है, इस मोमेंटम हुआ तो है, ये अच्छी बात है, लेकिन गैप डाउन मार्केट हो सकता है, यहाँ पर पॉसिबिलिटीज है, क्योंकि मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस के हिसाब से मुझे दिख रहा है कि मार्केट गैप डाउन हो सकता है। यहाँ पर ये अगर मार्केट यहाँ पर गैप डाउन हो जाता है तो ये जो मोमेंटम हुआ है, ये जो अपसाइड मोमेंटम हुआ है, इसका पूरा का पूरा मतलब ही फिनिश होता हो जाएगा और मार्केट फिर यहाँ से वापस नीचे आने लगेगा। लेकिन मार्केट अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है, कहीं ना कहीं मार्केट अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है, मैं एक आपको लेवल बता देता हूँ, इसको वॉच आउट कर सकते हो। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाता है 39,550 के नीचे नीचे मार्केट ट्रेड करने लगता है, गैप डाउन में 39,550 के नीचे नीचे मार्केट अगर ट्रेड करने लगता है तो फिर ये जो मोमेंटम इसके अंदर जो हो चुका है वो मोमेंटम पूरा का पूरा फेड अप हो जाएगा एंड फिर मार्केट यहाँ से बहुत शार्प फास्ट नीचे आ सकता है। क्यों नीचे आ सकता है? क्योंकि मार्केट ने कोशिश किया लेकिन सीधा अगर गैप डाउन हो जाता है तो फिर यहाँ पर कहीं ना कहीं ट्रैपिंग सिचुएशन क्रिएट हो जाएगा एंड फिर मार्केट यहाँ से नीचे आने की कोशिश करेगा, सीधे सीधे बहुत फास्ट नीचे आने की कोशिश कर सकता है। ये तो हमने गैप डाउन के बारे में देखा। अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप अप ही हो जाता है तो क्या कर सकते हैं? अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप अप हो जाता है, जैसे कि 40,000 पे मार्केट अगर सीधे सीधे गैप अप हो जाए, 40 यहाँ पर 39,950 के आसपास आसपास गैप अप हो जाए, जो दिख नहीं रहा है पॉसिबिलिटीज, लेकिन हो जाता है तो हमारा प्लान सब कुछ होना चाहिए। अगर मार्केट यहाँ पर ओपन हो जाता है तो कहीं ना कहीं फिर यहाँ पर मार्केट में एक रेजिस्टेंस की तरह हिट कर जाएगा। ये सारे लेवल्स यहाँ पर जो 40,000 के लेवल से ये सारे लेवल पे एक रेजिस्टेंस की तरह हिट हो जाएगा एंड फिर मार्केट यहाँ से पहले नीचे की साइड में डाउन मोमेंटम करने के बाद ये वापस अपसाइड मोमेंटम भी कर सकता है, या फिर यहाँ से आने के बाद ये यहीं पर अंदर अंदर यहाँ पर टाइम पास थोड़ा सा कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर टाइम पास करना बहुत ज्यादा जरूरी है। मार्केट यहाँ से सेलिंग प्रेशर कंटिन्यूसली नहीं होना चाहिए, क्योंकि फिर अगर यहाँ से बहुत बड़ा सेलअप हो जाता है तो फिर से वापस मार्केट अपने जोन में निकल के आएगा। इसीलिए बेटर है कि मार्केट अगर भले गैप अप हो जाए, ये गैप अप के अंदर अंदर ही ऊपर के साइड में सस्टेन करे एंड फिर यही जोन के अंदर अंदर रुकता है तो फिर हमारे लिए थोड़ा सा आने वाले टाइम में बड़े चार्ट पे हम मार्केट को थोड़ा सा और अपसाइड के लिए प्लान आउट कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल के लिए हम थोड़ा सा सेलिंग साइड में प्रीफर करने वाले, अपसाइड में हम जो क्वांटिटी रखेंगे वो ओनली हाफ हाफ क्वांटिटी रखने वाले अभी बाइंग साइड में। बाइंग साइड में जो आपकी क्वांटिटी वो हाफ रहनी चाहिए। अगर सेल साइड में जाओगे तो उसकी क्वांटिटी आपकी फुल ऑन होनी चाहिए। लेकिन अब भी फुल एंट्री क्वांटिटी करने के लिए ये आपको ये लेवल के नीचे नीचे मार्केट सस्टेन होने दो। इसके नीचे मार्केट अगर सस्टेन होता है तभी हम इसको सेल करने वाले, अदरवाइज बिल्कुल भी सेल भी नहीं करने वाले। तब तक ये बात समझ लो कि ये जो जोन मैंने बता के रखा है और ये जो जोन बता के रखा है, ये जोन में आपका कहीं ना कहीं थोड़ा सा मार्केट को वॉच करके ट्रेड करना पड़ेगा। कोई क्लियर डायरेक्शन इस जोन में हमारा रहने नहीं वाला है। तो इसमें ये जोन में किस तरीके से रिएक्ट करता है देखते हैं। गैप अप होगा तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा अगर बड़ा गैप अप हो जाता है तो हम कहीं ना कहीं थोड़ा सा पहले प्रॉफिट बुकिंग के लिए प्लान करेंगे, फिर मार्केट वहां से यूटर्न मारने की भी कोशिश कर सकता है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो हम अपसाइड के लिए प्लान करेंगे, जैसे कि यहाँ पर जैसे यहाँ पर अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो फिर थोड़ा सा अपसाइड के लिए प्लान कर सकते हैं। Thirty nine thousand eight hundred, thirty nine thousand, thirty nine thousand nine fifty ये प्लान लेवल के लिए हम प्लान कर सकते हैं अपसाइड के लिए, मोमेंटम के लिए। बस यहाँ पर बहुत बड़ा गैप डाउन नहीं होना चाहिए। अगर मार्केट में बहुत बड़ा गैप डाउन हो जाता है, मतलब ये कहीं भी लेवल के आसपास आसपास मार्केट अगर गैप डाउन होने लगता है, गैप डाउन, तो फिर मार्केट में यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये जो मोमेंटम हुआ ये पूरा पूरा फेडअप हो जाएगा। फिर मार्केट में थोड़ा सा एक यूटर्न मारने की कोशिश कर सकता है। जैसे मैंने आपको पहले बता के रखा था कि ट्रेंड लाइन काम नहीं करेगी, ये मैंने क्लियर मेंशन किया था, लेकिन इस बार ये ट्रेंड लाइन का अगर ये ब्रेक कर जाता है, यहीं पर ओपन होने के बाद अगर ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर जाता है तो बिंदास सेल भी साइड में एंट्री कर सकते हो। ये यहाँ से नीचे आने की जरूर कोशिश कर सकता है। इसको मैं देखा हंड्रेड परसेंट कोई राइट नहीं हो सकता मार्केट में, लेकिन जितना मैं आपको सिक्स मंथ से साइकोलॉजिकल चीजें, या फिर अगर आप मुझे इंस्टा पे देख रहे हो तो आपको तो ऑलरेडी चीजें पता ही होगी, अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो तो Instagram पे फॉलो करने की कोशिश करो, क्योंकि मैं वहां पर बहुत सारी चीजें आपको बता के रखता हूँ।
या फिर जैसे कि अगर अभी फिलहाल के लिए जो सिक्स मंथ से मैं आपको एनालिसिस दे रहा हूँ वहां पर कहीं ना कहीं साइकोलॉजिकल जो पॉइंट बता रहा हूँ बहुत अच्छे से वर्कआउट करते, तो ये आपको बेनिफिट अच्छे से मिल जाएगा। तो ये चीजों को आप समझो, फिर प्लान आउट करो, फिर आपको यहाँ पर थोड़े से चीजों को अंडरस्टैंड करना ईजी रह जाएगा। होप आप समझ गए होंगे। बस हम फटाक से जाकर एक मिनट के अंदर अंदर निफ्टी को देख लेते, इसी फ्लो में निफ्टी को देख लेते, ताकि बहुत से लोग बोलते कि हम निफ्टी को आप सर बताते नहीं तो निफ्टी को बताइए, तो थोड़ा सा निफ्टी को एक मिनट के लिए बस देख लेते कि निफ्टी कहाँ मोमेंटम कर सकता है, निफ्टी में क्या सिचुएशन चल रही है। अभी फिलहाल के लिए अगर हम निफ्टी का चार्ट देखते हैं तो निफ्टी का कहीं ना कहीं सेम सिचुएशन के आसपास आसपास आपको दिख रहा होगा। निफ्टी कहीं पर भी ज्यादा मोमेंटम नहीं करते हुए दिख रहा होगा आपको, वो निफ्टी एक जोन में रहा, लेकिन banknifty काफी स्ट्रॉन्ग था इस सिचुएशन में। और यहाँ पर फिलहाल के लिए निफ्टी में भी सेम सिचुएशन है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होने के बाद अगर ये अपसाइड के साइड में निकल जाता है तो हमारा टारगेट यहाँ पर 17,200 तक भी हम टारगेट इसको एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो अपर साइड के लिए पॉसिबल होगा। लेकिन इसी में भी सेम सिचुएशन हो जाएगा। अगर मार्केट ये जोन के अंदर अंदर कहीं पर भी ओपन हो जाता है, ये जोन के अंदर अंदर गैप डाउन ओपन हो जाएगा यहाँ पर इस सिचुएशन पे, तो फिर हम यहाँ पर इसको सेलिंग के लिए भी प्लान आउट कर सकते हैं थोड़ा बहुत। लेकिन प्राइस एक्शन को देखने के बाद ही सेलिंग के लिए जाएंगे, क्योंकि मार्केट यहाँ से कंटिन्यू ऊपर जा रहा था, बस ऐसे ही नीचे आता है तो सेलिंग मत करना, क्योंकि यहाँ पर ऊपर भी जा सकता है, आपके स्टॉप लॉस भी हिट कर सकता है। पहले प्राइस एक्शन को देखेंगे, फिर जाकर इसको सेलिंग के लिए प्लान करेंगे प्रॉपर तरीके से, ताकि और एक बड़ा डाउन ट्रेंड हमें मिलने के लिए प्लान हो सकता है। लेकिन फिलहाल के लिए जिस सिचुएशन पे मार्केट खड़ा है, थोड़ा सा बाइंग एंड सेलिंग दोनों साइड में डायरेक्शन या फिर डिसीजन लेने में आपको थोड़ा सा दिक्कतें आएगी। अगर आप ऑप्शन बायर हो तो इस समय आप सोच समझ कर ट्रेडिंग करो, क्योंकि यहाँ पर मार्केट का मोमेंटम अगर आप देख रहे होंगे, ये आया फिर वी शेप में रिकवरी कर चुका है, तो यहाँ पर ओपन हो जाता है तो बायर्स एंड सेलर दोनों के लिए कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा कहां पर मार्केट को जाना है। तो होप आप पूरी तरीके से मार्केट को समझ गए होंगे। Bye bye everyone, take care.